Ji, welcome to the channel physical education with Zahid और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जाहिद महमूद। आज हम बात करेंगे sports medicine के MCQs जो कि रिपीटेडली डिफरेंट एग्ज़ाम के अंदर बार बार पूछे जाते हैं सवालात, उनका तज़किरा करेंगे। और आज की ये वीडियो डिटेल्ड वीडियो होगी। मेरी कोशिश होगी कि जितने भी ऑप्शंस मौजूद होते हैं सवाल के अंदर ABCD चार ऑप्शन, तो कोशिश करूंगा कि तमाम ऑप्शन को क्लियर करूं ताकि आपकी एक कंप्रीहेंसिव प्रिपरेशन हो सके, ना सिर्फ कि आपको स्टेटमेंट आए और आपका सिर्फ उसको जवाब रटा हो। और जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और PPSC aspirant के लिए अच्छी खबर है कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जो नए चेयरमैन हैं वो तैनात हो गए हैं। तो इंशाल्लाह बहुत सारे बच्चों के सवालात हैं कि TSO का, लेक्चरर का ये टेस्ट कब होगा, तो इंशाल्लाह I hope के नेक्स्ट वीक वो चार्ज संभाल लेंगे और उसके बाद सैटरडे संडे एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे और इंटरव्यू भी स्टार्ट हो जाएंगे। और इसके साथ साथ ये बस देर सिर्फ इतनी हो सकती है कि इसके पीछे पाइपलाइन के अंदर जो इससे पहले एडवर्टीजमेंट आ चुकी हैं उनमें से कितनों के टेस्ट हो गए और कितनों के रहते हैं। अगर तो कम एडवर्टीजमेंट है तो फिर बहुत जल्द बारी आ जाएगी और अगर ज़्यादा एडवर्टीजमेंट है तो फिर एक दो वीक का फ़र्क आ सकता है। बहरहाल जून के एंड तक जो है वो TSO और lecturer physical education and special education इनके टेस्ट मुतवक्के हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, sports medicine can be divided how many general areas into, यानी sports medicine की कितनी ब्रांचेज हैं, तो there are 3 branches. The general area of sports medicine are, और कौन कौन सी वो ब्रांचेज हैं, स्पोर्ट्स सर्जरी है, क्लिनिकल sports medicine है, the physiology of exercise है। यानी इस एक तो एंड हल जो ट्रीटमेंट का वो sports medicine के ज़रिए सर्जरी होता है जब कोई और हल नहीं होता, तो उसके साथ साथ क्लिनिकल sports medicine है, उसका क्लिनिकली टेस्ट किया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है। उसके बाद फिजियोलॉजी ऑफ एक्सरसाइज है। ये तीन बड़ी ब्रांचेज हैं sports medicine की। Clinical sports medicine is, clinical sports medicine क्या है? The prevention and treatment of athletic injuries, के जो एथलेटिक इवेंट कह लें, स्पोर्ट्स कह लें, गेम्स के दौरान जो आपको होने वाली जो तो चोटें हैं उनका इलाज है, या फिर उनको चोटों को लगने से पहले, इंजरीज को लगने से पहले को हम प्रिकॉशनरी मेजर्स इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो भी क्लिनिकल sports medicine के अंडर आता है।
Design of exercise and nutrition program for maintain peak physical performance, fitness activity. Design exercise and nutrition program, तो हमने एक एक्सरसाइज का प्रोग्राम डिज़ाइन करना है और दूसरा न्यूट्रिशन का प्रोग्राम बनाना है जिससे खिलाड़ी की जो है बेहतरीन परफॉर्मेंस को मेंटेन किया जा सके। तो ये भी क्लिनिकल sports medicine के अंडर ही आता है, जिसको हम प्रीवेंशनरी मेजर्स कह सकते हैं। Question number 4, sports surgery is also concerned with the treatment of injuries from human sport, also include the preventing and treatment of athletic injury, also grow field of sports medicine. तो ये सारे के सारे ही इसका हिस्सा हैं कि <clears throat> हम स्पोर्ट्स में आने वाली चोटों को या उनसे पहले के लिए जो भी एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर सकते हैं, तो ये स्पोर्ट्स सर्जरी के ज़ुमरे में आते हैं। The main objective of sports medicine are, sports medicine का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? The welfare of the athlete, physical and demand of oxygen, help them to diagnose sports injuries. तो ये सारे के सारे sports medicine के ज़ुमरे में ही आते हैं कि हमने स्पोर्ट्स इंजरीज को उनकी डायग्नोज करना है और उसके साथ साथ उनको खिलाड़ियों की वेलफेयर के लिए काम करना है। Aspects of sports medicine, fact on sports is preparation, prevention, surgery techniques, all of these तमाम के तमाम sports medicine के आस्पेक्ट हैं। रिहेबिलिटेशन is, अब रिहेबिलिटेशन क्या होती है? एक रिहेबिलिटेशन है prepared an injured athlete, prepare an ill athlete to return from game. तो जो खिलाड़ी खेल के दौरान बीमार हो जाए या ज़ख्मी हो जाए तो उसका ठीक होना जो है वो रिहेबिलिटेशन कहलाता है। और जो उसको टाइम लगता है, मतलब 2 हफ्ते, 4 हफ्ते या इससे ज़्यादा, तो उसको रिहेबिलिटेशन पीरियड बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, by which are chronic injuries treated. Chronic injuries को हम कैसे ट्रीट करते हैं? अल्ट्रासोनिक से। अच्छा, ये अब ये भी समझना ज़रूरी है कि क्रोनिक इंजरीज क्या होती हैं। इंजरीज मेजरली दो तरह की होती हैं, एक्यूट इंजरीज और क्रोनिक इंजरीज। एक्यूट इंजरीज अचानक खेल के अंदर आपको स्ट्रेन, स्प्रेन या कोई भी इंजरी लाहक हो जाए अचानक से, तो उसको हम एक्यूट इंजरी बोलते हैं। लेकिन अगर किसी इंजरी को प्रॉपर उसकी ट्रीटमेंट ना की जाए और वो देर पा हो जाए, मिसाल के तौर पर आपको एंकल जॉइंट के ऊपर स्प्रेन आ गया तो आपने एक दिन रेस्ट किया, थोड़ी बहुत मेडिसिन इस्तेमाल की और फिर आपने खेलना शुरू कर दिया, तो यानी आपने उसका प्रॉपर इलाज नहीं किया, उसको जितना रेस्ट चाहिए था, जितनी उसको ट्रीटमेंट चाहिए थी वो नहीं की, तो हफ्ते बाद फिर आपको वहाँ से पेन स्टार्ट हो जाता है। तो फिर जब फिर आपने कुछ देर आराम किया या कुछ मेडिसिन इस्तेमाल की तो फिर उसको छोड़ दिया, ठीक हो गया, फिर खेलने लगे, तो 2 हफ्ते बाद, 4 हफ्ते बाद, महीने बाद फिर आपको वहाँ से पेन स्टार्ट हो गई या इशू हो गया, तो इस फिर वो जो एक्यूट इंजरी है वो प्रोलॉन्ग पीरियड के साथ वो क्रोनिक इंजरी की शक्ल अख्तियार कर जाती है, वो पुरानी इंजरी। तो ये कह रहा है कि हम क्रोनिक इंजरी का इलाज किससे करते हैं? अल्ट्रासोनिक से करते हैं। The other name of water therapy is, वाटर थेरापी का दूसरा नाम क्या है? हाइड्रोथेरापी। हाइड्रो भी आपको पता है, H2O, hydro भी <clears throat> पानी को ही कहते हैं। Method is applied to reduce inflammation or in injury. तो हम इन्फ्लेमेशन को या कम करने के लिए और बल्कि हम स्वेलिंग को कम करने के लिए भी कंट्रास्ट बाथ का इस्तेमाल करते हैं। अब कंट्रास्ट बाथ क्या? कंट्रास्ट बाथ से मुराद यही है कि अगर मौसम के मुताबिक अपोजिट, हम कंट्रास्ट से मुराद मतलब ही अपोजिट है कि गर्मियों में सर्द और सर्दियों में गर्म पानी से उस हिस्से की टकोर करना या उस हिस्से की थेरापी वगैरह करना। तो आपको पता है अगर आप सर्दियों के मौसम में गर्म पानी से नहा लें तो ख़ुद पूरी बॉडी की टकोर हो जाती है, और गर्मियों में अगर सर्द पानी से नहा लें, सर्द से मुराद वो ठंडा यख नहीं है, नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा, तो फिर आपको पूरी बॉडी फ्रेश हो जाती है। तो इसी वो हिस्से को कोई ख़ास हिस्सा कह लें, पाँव कह लें, हाथ कह लें या कोई आर्गन, तो जिसको हमने कंट्रास्ट बेत करना है उसको हम गर्म या ठंडे पानी से धो लेंगे या उसको उसके से थेरापी करेंगे उसके। If no movement occurs as a result of muscles contraction, this action is called. अगर कोई भी मूवमेंट नहीं होती तो हम इसको क्या बोलेंगे? अब ये समझना ज़रूरी है। यहाँ पे आइसोमेट्रिक है, आइसोकाइनेटिक है, आइसोटोनिक शायद नहीं ऑप्शन, नन ऑफ these है। तो आइसोमेट्रिक क्या है, आइसोटोनिक क्या है, आइसोकाइनेटिक क्या है? आइसोमेट्रिक तो यह है कि जब आप फोर्स लगाते हैं लेकिन आपके जो मसल्स हैं वो ना वो बढ़ते हैं ना छोटे होते हैं, बल्कि सेम हालत में रहते हैं और मूवमेंट भी नहीं होती, यानी कोई आगे मूवमेंट नहीं होती, तो ऐसी हालत को हम आइसोमेट्रिक कहते हैं। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे आप किसी दीवार को धक्का लगाएं, किसी भारी भरकम ट्रक को आप धक्का लगाना शुरू कर दें तो आपके मसल टेंशन की हालत टेंशन में होंगे, लेकिन मूवमेंट कोई नहीं होगी, ना मसल बढ़ेंगे ना छोटे होंगे। तो इसी तरह अगर हम आइसोटोनिक की बात करें तो उसको दो हिस्से हैं, एसेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के अंदर आपके मसल जो है ना वो शॉर्टन होते हैं, छोटे होते हैं। मिसाल के तौर पर ये देखें बाजू, अगर आप इसको नज़दीक कर रहे हैं तो इसमें आपके मसल जो है, कोई भी ऐसी मूवमेंट जिसके आपके जो मसल्स हैं वो शॉर्टन हो रहे हैं उसको हम कॉन्सेंट्रिक कंट्रैक्शन बोलेंगे। और कोई ऐसी मूवमेंट जिसके अंदर आपके मसल की लेंथ बढ़ रही है उसको हम एसेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। For recovery of sports injuries which method will be applied? तो हम रिकवरी के लिए अगर sports medicine करेगी तो फिर हम करेक्टिव एक्सरसाइज करेंगे और ये कहलाएगा रिहेबिलिटेशन। ये कहलाएगा क्या? Rehabilitation. In which treatment method short wave method will be applied? Acute injuries, ये पहले मैं आपको बता चुका हूँ एक्यूट और क्रोनिक का।
Hydrotherapy means therapy with water. Method applied to reduce swelling, contrast bath ये हम पढ़ चुके हैं। Which one of the one can be cause of sprain, इसमें से स्प्रेन की कौन सी कॉज हो सकती? स्ट्रेच और टर्न लिगामेंट्स। तो स्प्रेन आपको पता है जोड़ों पे होती है, तो जोड़ पे अगर कोई भी आपकी चोट आएगी तो वो लिगामेंट्स की चोट होगी, और लिगामेंट्स जो है वो जॉइंट की रेंज ऑफ मोशन का तयन भी करते हैं। Other name of cryotherapy is ice therapy, C option. Lumbago is किसको बोलते हैं? Pain in low back, pain in low back, D option. यानी आपकी जो रीढ़ की हड्डी का सबसे आखिरी हिस्सा है वहां पे अगर पेन हो तो उसकी टर्मिनोलॉजीज है lumbago. Contrast bath is use reduce swelling, हम स्वेलिंग को, सोरनेस को कम करने के लिए भी कंट्रास्ट बाथ का इस्तेमाल करते हैं। Common injuries in basketball और बास्केटबॉल के अंदर कौन सी कॉमन इंजरीज हैं? मीडियल मेनिस्कस डैमेज है, medial medial ligament of knee है, लेटरल लिगामेंट ऑफ एंकल है। तो यानी इसमें मीडियल और लेटरल समझने वाली बात है कि ये हमारी जो बॉडी की मिड लाइन है, जो आपकी शर्ट की कह लें या आपकी कमीज़ की जो पट्टी है, यहाँ पे ये स्टर्नम हड्डी है, तो ये बॉडी की मिड लाइन है। तो कोई भी मूवमेंट जो बॉडी की मिड लाइन के करीब हो या किसी ऑर्गन की मिड लाइन के करीब हो उसको हम मीडियल बोलते हैं, जो उससे दूर हो उसको लेटरल बोलते हैं। तो ये आपके एंकल और नी के, अगर मीडियल की बात कर रहा है तो वो अंदर वाले लिगामेंट्स हैं, अगर लेटरल की बात कर रहा है तो वो बाहर वाले लिगामेंट्स हैं। A mechanical source of treatment of sports injuries, infrared rays. Cause of nausea and vomiting during physical training. Training के दौरान अगर आपको चक्कर आते हैं, सर दर्द करता है, उल्टियाँ आती हैं, वोमिटिंग होती है, तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है एक्युमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड। जब आप लैक्टिक एसिड को अकोमोडेट नहीं कर पाते, लैक्टिक एसिड बढ़ जाता है, तो ऐसी सूरत में आपको वोमिटिंग हो सकती है, आपको सर चकरा सकता है, बेहोश हो सकते हैं। Possible cause of sports injuries are lack of knowledge है, इनएडिक्वेट ट्रेनिंग है, केयरलेसनेस है, पुअर ट्रेनिंग है, लैक ऑफ ट्रेनिंग है, पुअर इक्विपमेंट्स है, और बहुत सारी without warm up and cool down है, when rules are not followed. तो सिंपल एक वर्ड में तो हम ये कह सकते हैं कि जब हम असूल ज़वाबित को फॉलो नहीं करते, और बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं, all of these. Possible cause of muscle pull, muscle imbalance है, manual deficiency, insufficient warm up है, ये सारी की सारी चीज़ें और भी हो सकती हैं, all of these.
What's first aid for long runner if they are can't manage their breath? अगर उनको सांस नहीं आ रहा, जो लंबी दौड़ दौड़ने वाले जैसे क्रॉस कंट्री है, स्टिपल चेज है, मैराथन है, तो उनको हम क्या करेंगे? आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन देंगे। आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन के तीन तरीके हैं, होलगर नेल्सन है, शेफर्ड है और एक जनरल आम इस्तेमाल करते हैं जिसमें हम सीधा जिस तरह मैं बैठा हूँ इसी तरह पीछे एक तरफ लिटा के उस मुतासरा शख्स को, हम खिलाड़ी को, उसको चेस्ट प्रेस करेंगे 10 से 15 मरतबा, फिर थोड़ा सा वक्फा देंगे, फिर प्रेस करेंगे ताकि उसका सांस बहाल हो सके। दूसरा तरीका क्या है, इसी तरह उल्टे लिटा के उसके पीछे छाती की बैक साइड जो कंधों के पीछे वहाँ से उसको प्रेस करेंगे ताकि, क्योंकि हमारा सांस लेने का जो एक्सहेलेशन इनहेलेशन है ये होता ही डायाफ्राम के फैलने और सुकड़ने से है, तो हम उसके सांस बहाल करेंगे। अब तीसरा तरीका यह है कि अगर वो इस तरह से भी बहाल नहीं हो रहा तो हम उसके मुंह के साथ मुंह लगा के उसको उसका सांस बहाल कराएंगे। तो अक्सर लोगों का ख्याल है कि हम तो कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहे हैं तो उसको ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी जब हम फूंक मारेंगे या सांस खींचेंगे। तो ये बात याद रखने की ज़रूरत है कि टोटल फ़ज़ा के अंदर 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है और 1% ऑल अदर गैसेज हैं। तो जब हम सांस लेते हैं तो इस इंक्लूडिंग तमाम गैसेज हमारे अंदर जाती हैं और ये फेफड़ों की सलाहियत है अल्लाह ताला की तरफ से कि only they consume oxygen only. तो फिर ऑक्सीजन का 5%, 21 में से 5% कंज्यूम करते हैं, 16% जब हम कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहे होते हैं बाहर, जो निकाल रहे हैं उसके अंदर 21%, 16% ऑक्सीजन भी होती है। Don't worry. Reason for the cramps in muscles, ये पानी की कमी की वजह से हो सकता है, आपको मिनरल डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है, any injury to muscle, hyperventilation, ये सारी की सारी वजूहात की वजह से जो मसल में क्रैम्प्स आ सकते हैं, अकड़ाव जिसको कहते हैं। Injury of tennis elbow is related to with game, only tennis player, badminton player. तो टेनिस और बैडमिंटन दोनों के अंदर यही टेनिस एल्बो के नाम से बड़ी मशहूर इंजरी है। Treatment of tennis elbow, what is suggest after the tennis elbow? तो use wrist bandage, stop playing games, use crepe bandage. आपको ये भी पता है कि हम जितनी भी सॉफ्ट इंजरीज हैं उनका हल जो करते हैं वो प्राइसेस है, PRICES, protection, rest, icing, compression और उसके बाद एलिवेशन और एंड पे एसेस सपोर्ट। तो ये हम सबसे पहले हम उस हिस्से को प्रोटेक्ट करते हैं, आइसिंग करते हैं और रेस्ट देते हैं, फिर उसके ऊपर कोई पट्टी वगैरह बांधते हैं, फिर उस मुतासरा हिस्से को अगर ज़रूरत पड़े तो दिल से थोड़ा सा ऊंचा रखते हैं, एलिवेशन ताकि उसमें खून की रवानी कम हो, ताकि स्वेलिंग वगैरह ना हो सके। और इस पर अगर कहीं पे एंड पे उनमें कोई सपोर्ट की ज़रूरत हो तो फिर उसको सपोर्ट भी देते हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी और टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।